Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपके Realme C3 में यदि इसका पावर की अगर वर्क नहीं करता है तो हम इसको किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करूंगा, मैं सीधा यहां पर इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं इसका जो पावर की का ट्रैक है उसको बताने के साथ साथ आपको ये समझाने वाला हूँ कि जो ये हमारा पावर की है वो वर्क कैसे करता है, इसका जो वर्किंग प्रोसेस होता है वो किस तरीके से होता है, इन सभी को मैं कंप्लीट एक्सप्लेन करने वाला हूं कि हमारे मोबाइल को कैसे पता चलता है कि उसमें पावर की को दबाया गया है। तो दोस्तों, हम यहां पर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले देख सकते हैं ये हमारे Realme C3 का मदरबोर्ड है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है इसके यहाँ पर पीछे की तरफ दो एंटीने लगे हैं। जो ये वाला एंटीना है ये है हमारे इसका ग्राउंड का एंटीना, माइनस वाला, ठीक है। और उसके बाद में जो ये वाला एंटीना ये है हमारे इसका पावर की का एंटीना। तो दोस्तों, इसकी सप्लाई कहाँ से स्टार्ट होती है, तो सबसे पहले यहाँ से सप्लाई नहीं जाती, इस पर सप्लाई आती है। तो दोस्तों, हम यहाँ पर कहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। हमारे इसकी जो ये मेन पावर आईसी है MT3658 कुछ ऐसा लगा है, ये जो इसकी मेन पावर आईसी यहाँ से इसकी सप्लाई स्टार्ट होती है। तो दोस्तों, सबसे पहले कहाँ से होती है इसकी सप्लाई, दोस्तों जो आपको ये वाला पॉइंट दिखाई दे रहा होगा यहाँ से इसकी पावर की, की सप्लाई निकलती है। सबसे पहले हमारे यहाँ पर इसके नीचे की तरफ यहाँ पर एक डायोड लगा आप देख सकते हैं, ठीक है। इस डायोड के अंदर यहाँ पर इसके इस डायोड के इस वाले पॉइंट पर आती है, उसके बाद इस वाले पॉइंट से आउट होती है, उसके बाद हमारे इस वाले कैपेसिटर के अंदर जाती है, ठीक है। इस कैपेसिटर से जाती है हमारे दोस्तों नीचे की तरफ जो ये रजिस्टर लगा इस रजिस्टर के अंदर आती है, उसके बाद इस रजिस्टर से आउट होती है। दोस्तों, आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, मैं आपको बिल्कुल इतना अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा कि आपके यहाँ पर कुछ भी डाउट नहीं बचेगा, ठीक है। उसके बाद ये हमारी सप्लाई कहाँ से जाती है, कहाँ जाती है, उसके बाद जाती है दोस्तों ये हमारा पावर की के यहाँ पर देख सकते हैं। देखो यहाँ पर जो ये वाला एन सी पॉइंट है, एन सी का मतलब, एन सी का मतलब होता है नॉट कनेक्टेड. उसके बाद इस वाले पॉइंट में ये वाला एनसी पॉइंट है, इसमें जाता है। उसके बाद यहाँ पर ये डायोड लगा है, इस डायोड के नीचे वाले पॉइंट में हमारी इसकी सप्लाई जाती है और उसके बाद जाती है हमारे यहाँ पर पावर की में, ठीक है। अब ये सप्लाई तो आपको समझ में आ गई कि ये किस तरीके से होती है। तो दोस्तों, अब हम समझते हैं ये कि वर्क कैसे करता है हमारा पावर की। तो दोस्तों, उस चीज़ को हम समझते हैं। उसके लिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा जो ये हमारा पावर की है या फिर हमारा जो मोबाइल होता है वो लॉजिक लो और लॉजिक हाई पर काम करता है। किस पर काम करता है? लॉजिक का लो होना और लॉजिक का हाई होना। समझ में नहीं आया, अब बताता हूँ। देखो, लॉजिक का लो होना मतलब वोल्टेज जीरो होना और लॉजिक का हाई होना मतलब वोल्टेज बढ़ना। ये एक जीरो वोल्टेज है, वहाँ पर एक वोल्टेज होना, दो वोल्टेज होना, ऐसा होता है। तो उस अब मैं आपको यहाँ पर इस चीज़ को एक्सप्लेन करता हूँ। देखो, सबसे पहले क्या होता है, हमारे इस पावर आईसी से कुछ वोल्टेज निकलता है, हमारे इस वाली लाइन से वोल्टेज आता है, मान लेते हैं कि ये वोल्टेज आ रहा है दो वोल्टेज। सबसे पहले ये मान लेते हैं ये दो वोल्ट यहाँ से निकल रहा है। हर मोबाइल में अलग अलग होता है, वो उसके सर्किट के अनुसार या कंपनियाँ डिज़ाइन करती है उसके हिसाब से रहता है। ठीक है, यहाँ से दो वोल्ट निकल रहा है तो वो दो वोल्ट कहाँ आ रहा है, हमारे यहाँ पर इस वाले डायोड के इस पॉइंट पर आ रहा है, उसके बाद इस वाले पॉइंट पर आ रहा है, और उसके बाद इन कैपेसिटर और रजिस्टर से होता हुआ कहाँ जा रहा है, हमारे यहाँ पर इस वाले एंटीने के पास। तो यहाँ पर आ गया कितना, दो वोल्टेज। कुछ कम हो जाते हैं रजिस्टर के ज़रिए, फिर भी हम मान लेते हैं यहाँ पर आ गया दो वोल्टेज। तो फिर क्या होता है, यहाँ पर दो वोल्टेज आ रहा है और पावर आईसी से यहाँ दो वोल्टेज निकल रहा है, इसका मतलब ये भी तो हुआ ना हमारे इस वाले पॉइंट पर भी दो वोल्टेज मिल रहा है, इस पर दो वोल्टेज बन रहा है तभी तो यहाँ से आ रहा है। ठीक है, तो दोस्तों जब हम पावर की को प्रेस करते हैं, जब हम पावर की को दबाते हैं तो क्या होता है, तो हम इन दोनों को शॉर्ट करते तभी तो पावर की ऑन होता है। देखो जब हम इनको शॉर्ट करते हैं तो फिर क्या होता है, जो ये दो वोल्टेज है वो क्या होता है, यहाँ से इससे निकलता हुआ ग्राउंड हो जाता है। मतलब यहाँ पर हो गया वोल्टेज ज़ीरो, क्योंकि हमने इन दोनों को आपस में शॉर्ट कर दिया है। जब हम दोनों को आपस में शॉर्ट किया तो यहाँ पर कितना वोल्टेज हो गया, ज़ीरो। अगर यहाँ वोल्टेज ज़ीरो हुआ तो हमारे यहाँ पर पावर आईसी के इस वाले पॉइंट पे भी तो वोल्टेज ज़ीरो होगा, क्योंकि हमने इसको ग्राउंड कर दिया, शॉर्ट कर रहे हैं, इसका मतलब वोल्टेज जीरो हो गया। तो दोस्तों जैसे ही इस आईसी के इस वाले पॉइंट पर वोल्टेज जीरो होता है तो फिर आईसी को पता चल जाता है कि पावर की को दबाया गया है। तो इस दौरान इसको इस तरीके से डिज़ाइन और प्रोग्राम किया जाता है कि अगर आपके इस वाले पॉइंट पर अगर वोल्टेज जीरो हो गया, इसका मतलब यहाँ पर क्या हो गया, लॉजिक लो हो गया। तो अगर आपके लॉजिक लो हो जाता है तो फिर आपको मोबाइल को ऑन करना है। तो दोस्तों इस तरीके से इसका पावर की वर्क करता है। ठीक है, तो I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर समझ में नहीं आया तो एक बार वापस देख ले, अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।